Welcome to our YouTube channel technical E Drashti. आज की हमारी वीडियो है Samsung Galaxy MO2 के बारे में। आज हम देखते हैं कि इसकी बॉक्स एक्सेसरीज़ क्या हैं, इसकी वारंटी कंडीशंस किस तरह की हैं, फीचर्स रिस्पॉन्स किस तरह का है और जानते हैं कि इसके कॉन्स क्या-क्या हैं। तो सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग में हम देख लेते हैं, ये अनबॉक्स्ड है। इसके फीचर्स के बारे में जानते हैं तो फीचर्स में इसका इन्फिनिटी वी डिस्प्ले है और 13 मेगापिक्सल ड्यूअल कैमरा है, 5 एम ए एच की बैटरी है, 5000 एम ए एच की बैटरी है, यानी कि 5000 एम ए एच बैटरी है, तो ठीक अच्छा रिस्पॉन्स इन्हें मिलना चाहिए। 16.55 सी एम का फुल रेक्टेंगल है, 16.14 सेंटीमीटर के राउंडेड कॉर्नर्स हैं, H D plus T F T है, 13 megapixel plus 2 megapixel dual rear camera है, 5 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा है और इसका वेट है 206 ग्राम्स। अब इसके अंदर की एक्सेसरीज देखते हैं। इसके अंदर की एक्सेसरीज में हमें मिलता है 2.0 एम्पेयर का एडेप्टर, एक माइक्रो यूएसबी केबल, एक माइक्रो यूएसबी केबल है और सिम इंसर्ट करने के लिए ये पिन। अब इसके वारंटी कार्ड के बारे में देख लेते हैं। वारंटी कार्ड में जो एक चीज़ ज़्यादा नोटिस करने लायक मुझे लगी वो थी इसके ये पॉइंट वारंटी कंडीशंस में थे। ये था in case of defective accessories, in case of defective accessories only accessories will be repaired और रिप्लेस्ड, यानी कि डिवाइस की इन्होंने कोई वारंटी नहीं ली है। और पॉइंट नंबर 9 है Samsung shall not be liable for any losses और consequential losses due to product failure और द इंस्टॉल्ड सॉफ्टवेयर, यानी कि यहाँ आप देख पाएंगे, यानी कि इन केस अगर डिवाइस फेल होती है या सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं होता है तो इस संबंध में सैमसंग कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेता। हालांकि ये वारंटी कार्ड 6 मंथ के लिए है, लेकिन इसमें भी इन्होंने डिवाइस के लिए कुछ भी ऐसा मेंशन नहीं किया कि वो डिवाइस को रिप्लेस करेंगे। इसका प्राइस देख लेते हैं। इसका प्राइस जो मिला है ये है 8490 रुपीज़ और इसको सप्लाई किया है, सप्लाई करने वाले हैं वर्धमान टेली मार्केटिंग हरियाणा से।
अब इसके डिवाइस के कुछ फंक्शन और रेस्पॉन्स देखते हैं, इसको असेंबल किए होगा। डिवाइस के बारे में बताएँ तो डिवाइस का जो लुक है और डिस्प्ले है वो तो बहुत अच्छा है, फ्रंट से तो ठीक है, और डिवाइस के जो डिस्प्ले का साइज़ है वो भी काफ़ी ठीक है। ये इसकी ऑन ऑफ की है, ये इसकी वॉल्यूम की है, डाउनवर्ड्स, अपवर्ड। और डिवाइस के अगर बैक साइड पे जाएं तो इसका लुक इतना ज़्यादा इम्प्रेसिव नहीं है, लेकिन ये ग्रूव्स हैं, अच्छी ग्रिप के लिए काफ़ी काम आएंगी और अच्छी ग्रिप हमें देते हैं इस फ़ोन पर। अब डिवाइस के कुछ फंक्शंस देखते हैं, उससे पहले देख लेते हैं कि इसकी सिम इंसर्ट करने का तरीका क्या है। इस पिन को हम यहाँ इस तरफ जो पॉइंट है इस होल में प्रेस करते हैं। जैसे हम प्रेस करते हैं एक ये पॉपअप होता है, एक जैक, इसे देखिए। इसमें हम माइक्रो एसडी कार्ड लगा सकते हैं। जो पहले ड्यूल सिम है तो पहली सिम हम यहाँ लगाएंगे, दूसरी सिम यहाँ लगाएंगे और माइक्रो एसडी कार्ड हम यहाँ लगा सकते हैं। तो इसे हम वापस इंसर्ट करते हैं और आराम से प्रेस करते हैं। अब इसके एक फंक्शन के बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें हाल फिलहाल में एक समस्या पाई गई है इसके माइक्रोफोन में, क्योंकि जब हम इस्तेमाल करते हैं यूट्यूब का तो यूट्यूब को चलाते वक्त कई बार इसके माइक में इशू हो सकता है, इसके स्पीकर जो हैं वो प्रॉपरली काम नहीं करते। तो इस डिवाइस के बारे में अगर हम आपको बताएं तो स्पीकर में कुछ ना कुछ इशू बताया गया है। बताया गया है कि कभी-कभी स्पीकर प्रॉपरली काम करते हैं, कभी-कभी नहीं करते, कुछ जगह कर रहे हैं, कुछ जगह नहीं। हालांकि फ़िलहाल देख लेते हैं किसी वीडियो में ऐसा है तो नहीं।
जस्ट किडिंग बाबा।
फ़िलहाल तो इसका वॉइस क्लियर ठीक है, लेकिन कुछ टाइम पहले इसको अगर जैसे चला के देखते हैं तो इसकी वॉइस बहुत ज़्यादा, आ, मैं हाँ, इसकी वॉइस काफ़ी कम आने लगती है।
बाबा एक सच्ची बात बताऊं पापा, ये दुनिया वाले चाहे आपको कुछ भी बोले, लेकिन मेरी नजर में आप झंडू प्रसाद ही है।
अभी तो खैर ठीक है, लेकिन वॉइस काफ़ी कम आती है। एक बहुत अच्छा फीचर जो इसमें मुझे लगा वो था कैमरा का। कैमरा में अगर हम किसी ऑब्जेक्ट की फ़ोटो खींचते हैं तो कैमरा पे जाते हैं। कैमरा में एक माइक्रो फीचर इसका है, अगर आप देख पा रहे हो तो माइक्रो फीचर में किसी भी प्रोडक्ट की अगर हम शूट करते हैं तो तीन से पाँच सेंटीमीटर के डिस्टेंस से उस प्रोडक्ट का शूट हम बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। ये देखिए, और बहुत अच्छी डेफिनेशन में प्रोडक्ट की दे रहा है।
एक चीज़ और, इसमें स्क्रीनशॉट किस तरह से लिया जा सकता है ये भी हम आपको बता देते हैं। स्क्रीनशॉट के लिए अगर हम कभी किसी स्क्रीन का मान लीजिए शॉट ले रहे हैं तो इसके लिए लोअर की और ये ऑन ऑफ की, इसको एक बार प्रेस करेंगे और जल्दी से प्रेस करेंगे, ये स्क्रीनशॉट लिया जा चुका है। इस तरीके से आप इसमें स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बात करें अगर इसके स्क्रीन गार्ड की तो ऑनलाइन ये स्क्रीन गार्ड लगभग 169, 200 के आसपास है, लेकिन अगर लोकल कोई मार्केट है जो आप मार्केट के आसपास रहते हैं तो 50 से 80 रुपीज़ में इजीली आपको स्क्रीन गार्ड मिल जाता है। इसका बैक कवर ऑनलाइन 250 से 350 के आसपास का है, लेकिन यहाँ 100 रुपीज़ में मुझे इजीली अवेलेबल हो गया। तो फ्रेंड्स, कोई भी प्रोडक्ट परचेज़ करते वक्त आप ये ज़रूर ध्यान रखिए कि आजकल जो बहुत सी कंपनियां हैं इस भीड़ में लगी हुई हैं, इस दौड़ में लगी हुई हैं कि वो जल्दी से जल्दी अपने प्रोडक्ट लॉन्च कर सकें, और वो मैन्युफैक्चर तो उसे करा लेती हैं, लेकिन उसके अंदर के जो सॉफ्टवेयर हैं, ड्राइवर्स हैं, वो जल्दी से अपडेट नहीं करती और ये सोचती हैं कि नेक्स्ट अपडेट्स में वो सब कुछ अपडेट कर देंगी। तो इससे भी बहुत इफ़ेक्ट पड़ता है, कैमरा पे काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ता है। तेरह मेगापिक्सल के हिसाब से इसका कैमरा उतना अच्छा रिस्पॉन्ड नहीं कर पा रहा है। हालांकि हो सकता है क्योंकि आजकल सेंसिटिव सेंसर वाइज कैमरा होते हैं तो सेंसर्स उनके प्रॉपरली काम नहीं करते जब तक उनका सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं होता, तो उसमें भी थोड़ा सा इसके पॉइंट्स कट जाते हैं। बाकी इस रेंज में ये फ़ोन जो इसकी स्पेसिफिकेशन है अगर उतना अच्छा रिस्पॉन्ड करता है तो बहुत अच्छी बात है। हालांकि इसका कैमरा रिजल्ट था सैमसंग के गैलेक्सी ऑन फाइव प्रो से भी काफ़ी डाउन है, दो सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद भी काफ़ी डाउन है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, ये जानकारी अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you.